Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे Strawberry Ice Cream, वो भी बिना Strawberry के, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। गर्मियों में हम आइसक्रीम तो बनाते ही रहते हैं, लेकिन आज हम ऐसी आइसक्रीम बनाएँगे जो मार्केट से बहुत ज़्यादा अच्छी होगी और बहुत कम खर्च में बनकर तैयार होगी। इसे बनाने में हम सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स का यूज करेंगे और आप सोच भी नहीं सकते कि मार्केट से अच्छी आइसक्रीम आप घर पर बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं strawberry ice cream. Strawberry ice cream बनाने के लिए मैंने दो चीज़ें ली हैं, एक लीटर फुल फैट दूध और दूसरी चीज़ है Strawberry कस्टर्ड। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे एक लीटर दूध। थोड़ा सा दूध मैं इसमें से बचाऊंगी जिसमें हम कस्टर्ड पाउडर मिक्स करेंगे। अब हम दूध को गैस पे रखेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। इसे हमें लगातार चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस इसी तरह से इसमें उबाल आने देंगे। बचे हुए दूध को हमें एक बाउल में लेना है और उसमें डालेंगे four teaspoon custard powder. Custard powder हमें हमेशा ठंडे दूध में ही मिक्स करना चाहिए। अगर हम इसे गर्म दूध में मिक्स करेंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो जब भी आप कस्टर्ड बनाएं उसे ठंडे दूध में ही मिक्स करके डालें। इस तरह बनाने से कस्टर्ड में बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ते हैं। ये देखिए दूध पर मलाई आने लगी है। दूध को एक बार चलाएंगे और दूध में उबाल आने का वेट करेंगे। दूध में उबाल आ गया है और जो हमने एक बाउल में कस्टर्ड को मिक्स किया था उसे हम धीरे-धीरे करके दूसरे हाथ से इसमें डालते जाएंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे। और इस स्टेज पर हमें दूध को लगातार चलाते रहना है। अगर हम इसे छोड़ देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। बस इसी तरह से लगातार चलाते रहना है और दूध के गाढ़ा होने का वेट करेंगे। ये देखिए दूध गाढ़ा होने लगा है, लेकिन अभी हम इसे थोड़ा और पकाएंगे। दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, इसकी कंसिस्टेंसी हमें ऐसी रखनी है। और इसे उबलते हुए सिर्फ अभी पाँच मिनट हुए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर। दूध में हाफ बाउल में शुगर ऐड करूँगी। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ठंडी चीज़ें थोड़ी मीठी अच्छी लगती हैं। बस इसे हल्का सा चलाएंगे और चीनी के मेल्ट होने का वेट करेंगे। चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम एक कंटेनर लेंगे और दूध को उसमें ट्रांसफ़र करेंगे। और इसे इस तरह से बंद करके रखेंगे जिससे इसमें आइस क्रिस्टल ना बने और तीन चार घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। तीन चार घंटे हो गए हैं और ये देखिए सेट हो गया है। ये देखिए कितनी स्मूथ सी आइसक्रीम बनने लगी है। ये देखिए अब हम इसे फिर से एक बार जार में निकालेंगे और एक डेढ़ मिनट के लिए इसे ब्लेंड करेंगे। ये देखिए, मैंने इसे एक डेढ़ मिनट के लिए ब्लेंड कर लिया है और देखिए इसका टेक्सचर एकदम स्मूथ हो गया है। अब हम इसे फिर से एक बार कांच के बर्तन में निकालेंगे और इसमें डालेंगे हल्का सा फ़ूड कलर। अब एक टूथपिक लीजिए और कोई भी इस पर डिज़ाइन इस तरह से बना लीजिए। अब हम इसे एक फॉइल पेपर से कवर करेंगे ताकि इसमें बर्फ़ के क्रिस्टल ना बने। ये देखिए, जो हमारी ब्लेंड की हुई आइसक्रीम बच गई थी, उसे मैं इस तरह के कॉफ़ी वाले ग्लास में और इस तरह की कटोरी में भी जमा कर दिखाऊँगी। अगर आपके पास इस तरह के कॉफ़ी वाले ग्लास और कटोरी ना हो तो आप स्टील की कटोरी और ग्लास में भी जमा सकते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट बनती है। और इन्हें डेकोरेट करूँगी मैं टूटी फ्रूटी से। इन्हें भी हम फॉइल पेपर से कवर करेंगे। बीच में एक नाइफ से हल्का सा कट लगाएँगे इस तरह से और स्टिक को इसमें रख देंगे। और इन कटोरियों में हम स्टिक नहीं लगाएँगे, ये हम उस तरह से बनाएँगे जिस तरह की मार्केट में कटोरी वाली आइसक्रीम मिलती है। और इन्हें भी सेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। देखिए, आइसक्रीम अच्छे से सेट हो गई है और मैंने इसे ओवरनाइट के लिए सेट होने के लिए रखा था। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से जमी है। जिस तरह की मार्केट में कटोरी आइसक्रीम मिलती है ना, बिल्कुल उसी तरह से। ये देखिए कितनी अच्छी सेट हुई है। चलिए ये भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है। चलिए तो सबसे पहले मैं आपको कुल्फ़ी निकाल के दिखाती हूँ। सबसे पहले हम इसे हाथों से इस तरह से रब करेंगे और इसे हल्का सा गोल गोल घुमाते हुए इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, दोनों कुल्फ़ी खाने के लिए एकदम रेडी है। चलिए अब कटोरी आइसक्रीम आपको स्पून से निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से निकली है। हमारी ये आइसक्रीम भी एकदम परफेक्ट बनी है। चलिए मैं आपको ये आइसक्रीम भी दिखाती हूँ। वाओ, ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। क्या कोई बोल सकता है कि अपने घर पे बनाई है? चलिए अब इसे सर्व करते हैं।
चलिए तो हम अपने आइसक्रीम कप को थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं। ये रख दिए हैं मैंने इसमें वेफर रोल्स और ऊपर से इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। बस हमारी Strawberry Ice cream सर्व करने के लिए रेडी है। अब आप इसे ठंडा ठंडा एंजॉय कीजिए। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसी और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।